असम सरकार ने निरस्त किया मुस्लिम विवाह और तलाक कानून। मंत्री बोले, यूसीसी की दिशा में बड़ा कदम। विपक्षियों ने कहा, दम है तो लागू करो। असम में मुस्लिम विवाह और तलाक कानून खत्म करने पर कांग्रेस का आरोप, कहा हिंदू मतदाताओं की खुशी के लिए लिया गया है ये पक्षपातपूर्ण फैसला। असम सरकार का दावा, ये कानून खत्म होने से बाल विवाह को रोकने की दिशा में होगा बड़ा असर, 2026 तक लाएंगे नया कानून। नवजात बच्चों के साथ रोती बिलखती बालिका वधुएं, आत्महत्या का प्रयास, घर से पलायन, पूरे असम की यही स्थिति है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की एक रिपोर्ट बताती है कि असम में 31% लड़कियों की शादी 18 साल की कानूनी उम्र से भी पहले करा दी जाती है। यही वजह है कि उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता को विधानसभा से हरी झंडी दिखाने के बाद अब असम ने भी इस दिशा में पहला कदम बढ़ा दिया है। असम में मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण कानून 1935 को निरस्त कर दिया गया है। हिमंत बिस्व शर्मा सरकार ने इस कानून को निरस्त करने का फैसला शुक्रवार यानी कि 24 फरवरी को लिया। मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक के दौरान इस पर मुहर लगाई गई। कैबिनेट मंत्री जयंत बरुआ ने इसे समान नागरिक संहिता की दिशा में एक बड़ा कदम बताया। उन्होंने कहा कि हमारे मुख्यमंत्री ने पहले ही घोषणा की थी कि असम एक समान नागरिक संहिता लागू करेगा। आज हमने मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण कानून को निरस्त करने का महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। बता दें कि आधी रात के बाद मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा, तेईस दो दो हजार चौबीस को असम कैबिनेट ने सदियों पुराने असम मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम को निरस्त करने का एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। इस अधिनियम में विवाह पंजीकरण की अनुमति देने वाले प्रावधान शामिल थे, भले ही दूल्हा और दुल्हन 18 और 21 वर्ष की कानूनी उम्र तक नहीं पहुंचे हों, जैसा कि कानून में जरूरी है। यह कदम असम में बाल विवाह पर रोक लगाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम माना जा सकता है। वहीं कैबिनेट मंत्री जयंत बरुआ ने मीडिया से बातचीत में कहा, असम मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 के आधार पर चौरानवे मुस्लिम रजिस्ट्रार अब भी राज्य में मुस्लिम विवाहों का पंजीकरण और तलाक कर रहे थे, इसे निरस्त कर दिया गया है। आज की कैबिनेट ने इस एक्ट को हटा दिया है, जिसके बाद आज के बाद इस एक्ट के जरिए मुस्लिम विवाह पंजीकरण या तलाक का पंजीकरण नहीं हो सकेगा। हमारे पास एक विशेष विवाह अधिनियम है, इसलिए हम चाहते हैं कि सभी विवाह विशेष विवाह अधिनियम के तहत हों। बताते चले कि कांग्रेस नेता राशिद मंडल ने सरकार के फैसले पर कहा कि मैं अभी तक इसे विस्तार से नहीं देख पाया हूं, लेकिन ये एक पक्षपातपूर्ण फैसला है। सरकार यूसीसी की बात कर रही है और बहुविवाह पर प्रतिबंध की बात कह रही है, लेकिन सरकार ऐसा करने में असफल रहेगी। चुनाव से पहले ये हिंदू मतदाताओं को भाजपा के पक्ष में लामबंद करने की कोशिश कर रही है। सरकार का कहना है कि ये यानी कि मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण कानून अंग्रेजी शासनकाल का है और इससे बाल विवाह पर रोक लगेगी, लेकिन ये तथ्य नहीं है। ये कानून सिर्फ मुस्लिमों की शादियों को पंजीकृत करने के लिए है और ये भारत में संविधान के अनुरूप है। ये मुस्लिमों का पर्सनल लॉ है जिसे हटाया नहीं जा सकता। हम अपनी पार्टी के नेताओं से चर्चा के बाद इस मामले पर अपनी बात रखेंगे। वेल, इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।